शांति। एक तनावपूर्ण रिश्ते को आगे बढ़ाया जाए, स्टे किया जाए या मूव कर लेना चाहिए। चलिए आज आपको कुछ बेहतर फील कराते हैं कराते हैं। देखिए, कई बार होता है कि हम ऐसी बातें सुनते हैं कि दिल आया गधे पर तो हूर क्या चीज़ है। आपने भी सुना होगा, मैंने भी सुना, लेकिन मेरा ये क्रिटिकल मीनिंग नहीं है कि आ, किसी को गधे की, कि किसी का गधे के ऊपर दिल आ गया है या गधी के ऊपर दिल है। इसे समझने वाली बात है कि देखिए, कभी-कभी ऐसा होता है, अच्छा मैं रिक्वेस्ट करूँगी सब्सक्राइब का बटन क्लिक करें। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम ऐसे इंसान के साथ प्यार कर बैठते हैं, ऐसा हमसे हमारा उससे लगाव हो जाता है जिससे कि हमें आ, कभी भी उसे ज़िंदगी में रिटर्न में कुछ भी नहीं मिल पाता। और या तो वो हमें चाहता नहीं है या सिर्फ हमारे साथ खेल खेल कर टाइम पास करके चला गया है। ऐसे में बहुत सारे लोग प्यार जैसी चीज़ में आकर फंस जाते हैं और तड़पते रहते हैं, इंतज़ार करते रहते हैं उसकी एक झलक पाने के लिए, उसकी आवाज़ सुनने के लिए। यकीन मानिए, आप एक खिलौना बनकर रह गए हैं, ठीक है, और एक कठपुतली की तरह आप सिर्फ उसके लिए एक खेलों खेल खेलने की चीज़ रह गए, बन गए हैं। जब उसका मन करेगा तब वो आपसे बात करेगा, नहीं तो नहीं भी करेगा। और आपका सिर्फ एक इंतज़ार बना रहेगा कि वो आएगा। तो ऐसे में ज़रूरी है कि हमें अपने लाइफ के सिस्टम से ऐसे इंसान को निकाल कर बाहर फेंक देना चाहिए, क्योंकि प्यार जो है वो कई बार एक तरफा भी होता है। और ऐसा प्यार या तो किसी गलत इंसान के साथ हमारा प्यार हो गया है या फिर सिर्फ आपके साथ कोई टाइम पास करके निकल गया है। तो यहाँ समझ के चलिए कि ये प्यार आपकी एनर्जी को सक कर देगा। आप अंदर से टूटा हुआ फील करेंगे, अपने को हेल्पलेस फील करेंगे और आपको चाहिए कि आप लगेगा कि आपको ज़िंदा रहने की उसकी ज़रूरत है। आप तड़पते हुए नज़र आएंगे, लाइफ रुक जाएगी, आप उसकी एक गुलामी में चले जाएंगे। तो अपने इंतज़ार की सिस्टम को जिसमें आप फंस गए हैं, इससे आपको निकलने के लिए अपनी ही will power का यूज़ करना पड़ेगा और अपनी लाइफ के सिस्टम से जड़ से उस सिस्टम को जड़ से निकाल कर इस इंसान को बाहर फेंकना पड़ेगा।
तो अब यहाँ ये सवाल उठता है कि ऐसे इंसान को हम अपनी लाइफ से कैसे निकालें, क्योंकि सिर्फ आपकी लाइफ ही नहीं डिस्ट्रॉय होएगी, बल्कि इससे साथ साथ आप इंतज़ार चाहे सौ साल भी क्यों ना करें, वो वापस नहीं आने वाला। और किस तरीके से कहीं ठोकर खाकर वापस आ भी गया तो ना वो इज्जत आपकी नज़रों में उसके लिए होगी और ना ही वो आपके सामने शर्मिंदा होगा, क्योंकि उसे पता है आप तो खिलौना हो। तो ऐसे इंसान को कैसे निकाला जाए, अब ये देखते हैं। देखिए, इसमें घबराने वाली बात नहीं होती है, क्योंकि कई लोगों को ऐसा लगता है कि जब हम अपने अंदर से इंतज़ार की इस चीज़ को स्टॉप कर देंगे तो हमारी लाइफ में कुछ बचेगा ही नहीं। तो यहाँ मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि होश में आइए, क्योंकि लाइफ में बहुत कुछ है करने के लिए, दुनिया बहुत बड़ी है देखने के लिए, ठीक है। तो अपने इस दर्द को संभाल कर नहीं रखिए, इसे बाहर निकालिए और मजबूती से एक डिसीज़न लीजिए कि अब मुझे इस इंतज़ार को स्टॉप करना है। और ये समझिए, ये साइंटिफिक एक वो सिस्टम है कि हमारा माइंड जो है उसका पैटर्न हर चालीस दिन में रिफ्रेश होता रहता है। यानी किस किसी काम को अगर हम लगातार चालीस दिन तक कंटिन्यूसली सोचते रहते हैं तो हमारे दिमाग के सिस्टम में ये काम अच्छे से भर जाता है और दिमाग जो है वो उसी काम को करने में लग जाता है। कहीं जिसे आप प्यार समझ बैठे हैं उस इंसान के लिए आपने ज़्यादा सोच सोच कर अपना दिमाग जो है उस पर उसे हावी तो नहीं कर लिया है और उसे आप इसे प्यार व्यार समझ बैठे हैं। देखिए, प्यार के कई और मायने होते हैं, प्यार के ये मायने कहीं नहीं हैं जैसा कि आजकल के लोगों ने समझ रखा है, ठीक है। तो चालीस दिन तक आपने उसको अगर ज़बरदस्त सोचा है तो वो आपके दिमाग में बैठ गया है। अब आपको उसे निकालना है तो एक छोटा सा तरीका निकालिए, रोज़ चालीस दिन एक कागज़ पर उस इंसान का नाम लिखिए और अब इस कागज़ को आप जाकर अपने घर के टॉयलेट में फ्लश कराइए। यकीन मानिए आप बहुत रिलैक्स फील करेंगे, आप बहुत हल्का अपने आप को महसूस करेंगे। आप नई लाइफ की तरफ शुरुआत के लिए कदम तो उठाइए। चालीस दिन रेगुलर इस बंदे का नाम लिखकर आपने इसे फ्लश करना है और आप देखेंगे चालीस दिन बाद आप अपने ऊपर ही हंस रहे होंगे कि इस आदमी से मेरी कोई मैचिंग ही नहीं है, ये कैसा और मैं कैसा।
मेरा तो इससे कोई मेल ही नहीं है, मेरा कोई तालमेल ही नहीं है, मैं पागल हूँ जो इस इंसान के लिए अपना टाइम वेस्ट किया है, इतना टाइम लगाया है। और इकतालीसवें दिन आप अपने आप को उससे आज़ाद फील करेंगे। मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगी कि प्लीज़ अपने आप को आज़ाद करिए, गुलामी तो किसी की भी अच्छी नहीं, ठीक है।